प्रणाम और नमन करते हुए कारिक्रम के शुरुवात करता हूँ तो मित्रों कैसा लग रहा है आप लोगों को कुछ कुछ हो रहा है तो फिर अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए पूरी तालियों की गड़़ाट के साथ राजीव दिक्षित साहब को मंच पर बुलाएं एक छोटी सी और गंबीर बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब राजी भाई का व्याख्यान समाप्त होता है और जब प्रश्ण उत्तर का दौर चलता रहता है उस वक्त भावनात्तक जुड़ाओ और विशेवस्तू विशे की गहनता जो है वो पराकाष्ठा पर होती है बुलंदी पर होती है और ऐसे में हमारे कुछ मित्र अनायास बेरहमी से उठकर जाने का प्रयास करते हैं जो उस बुलंदियों को ठेस पहुचाती है तो ये हमारी गुजारिश है कि जब तक ये कारिकरम चलें जब तक राजी भाई नीचे नहीं उत्रें आप लोग जाने की किरपा मत करें हम लो हात्र का धर्म का निर्वाह हमें करना होगा और इसी अपैक्षा के साथ मैं मंच राजी बाई को स्पूर्ट करते हुआ हमें pakai पुझनिये साद्वी जी Turnी प्रभाजी आप ऑपुझनिये साधवी जी तरुनप्रभा जी उनको मेंरा सादर वंदन कोटी-कोटी वंदन मुझे बहुत आनंद हुआ कि आज उनकी निश्रा में आप से बात करने का समबात करने का समय मिलता है मैं आप से कल और कल के अगले एक दिन पहले और उसके एक दिन पहले तीन दिनों से जो बात कर रहा हूं उसी बात को थोड़ा आगे बढ़ाता हूं और आज की बात मैं आपके लिए बहुत महत्तुकी मानता हूँ अब तक मैंने आपसे अश्टांग हिर्दयम के जिन सूत्रों पर चर्चा की है हम लोग हर एक विशह में आप जानते ना एक थियोरी होती है और एक प्रक्टिकल होता है तो अब तक आप समझेए कि मैं आपसे थियोरी की बात कर रहा था और थोड़ी सी बात और करूँगा थियोरी की जो बची हुई है फिर उसके बाद आज मैं आपसे कुछ प्रक्टिकल बात भी करूँगा अगर मैं एक और भाषा में बात करूँ तो आप मैंसे कोई लोग अगर वकालत के पेशे में हो वकील हो तो आप जानते हैं कि कोर्ट कोई फैसला सुनाता है जज्ज्मेंट देता है तो उसका एक ऑपरेटिव पार्ट होता है functional operative part वो अब शुरू होगा आज से ऐसा आप कह सकते हैं please mobile phone switch off कर दीजे सादवी जी आज हमारे बीच में है आप इस बात के लिए आज छूट नहीं ले सकते तो अब तक मैंने आप से जो कहा है वो सूत्र रूप में थोड़ा सा सिध्धान्तिक बात हैं लेकिन सरल भाषा में विज्ञान के साथ पेश करने की कोशश की समझाने की कोशश की आज कुछ ऐसी बात हैं जो दैनिक जीवन में आप प्रयोक करें इन सूत्रों का प्रयोक तो करना ही है इसके लिए तो कोई विकल्प नहीं है लेकिन इन सूत्रों के आधार पर आगे भी बहुत कुछ है जो बागवट जी ने कहा है सादवी जी चुकी यहाँ पर हैं तो उनकी जानकारी के लिए एक छोटी सी बात जो आपके लिए पुरानी लगेगी शायद उनके लिए नहीं होगी और मैं उनको इसलिए भी ये कहना चाहता हूँ कि वो अपने व्याख्यानों में हर बार ये बाते हैं सेकुणों लोगों तक कह सकती हैं सादवी जी यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं साड़े तीन हजार साल पहले भारत में एक महान व्यक्ति हुए उनका नाम था महरशी बागभट उनकी लिखी हुई दो शास्त्रिय पुस्तकों पर हम चर्चा कर रहे हैं एक उनकी पुस्तक है अश्टांग हिर्दयम दूसरी पुस्तक है उनकी अश्टांग संग्रहम ये दोनों पुस्तकों में महरशी बागवट ने 7000 सूत्र लिखे है संस्कृत में लिखे है ये सूत्र हमारे जीवन से जुड़े हुए है हमारे अपने जीवन में हमें स्वस्थ रहना है निरोगी रहना है तो इन स्वस्थ और निरोगी रहने के लिए क्या क्या करना चाहिए ये सूत्र बागवट जी ने लिखे है बागवट जी महरशी चरक के शिश्य थे चरक रिशी का नाम हम सब जानते हैं चरक रिशी के वो शिश्य थे और सबसे बहतरीन शिश्यों में उनकी गिंती होती है, सबसे इंटेलिजेंट माने जाते हैं चरक रिशी ने जितना शोध कारी किया, बागवट जी ने उससे भी जादा किया 135 वर्ष उनकी आयू रही, 135 वर्ष में लगभग आप समझ लीजे 18 वर्ष छोड़कर, 18 वर्ष वो ये कहते हैं कि मैं प्राथमिक अध्यन करता रहा तो 18 वर्ष छोड़कर बाकी सारे वर्ष उन्होंने बहुत गहन अध्यन में लगाए और उन्होंने कोई एक सूत्र लिखा, तो उस पर कम से कम 50 से ज़्यादा उन्होंने observations किये, आज का जो विज्यान है जिसको हम आधुनिक विज्यान कहते हैं ये पूरा observation पर आधारित है, observation को हिंदी में क्या कहते हैं हाँ, निरिक्षन, निरिक्षन, परिक्षन या निरिक्षन, हाँ, प्रयोग या परिक्षन या निरिक्षन तो अगर जैसे उन्होंने कोई सूत्र कह दिया तो उसका पचास बार परीक्षण किया अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग लोगों पर किया और जब उन्होंने देखा कि परिनाम वही है तब सूत्र लिखा अब हम कलपना करें कि 7000 सूत्र लिखे हो और एक-एक सूत्र पर 50-50 परीक्षण उन्होंने किये हो तो पूरी जिंदगी उनकी इसी में निकल गई महर्शी बागवट बाल ब्रह्मचारी थे अंतिम समय तक वो ब्रह्मचारी का ही पालन करते रहे ग्रहस्त आश्रम उन्होंने नहीं जिया लेकिन वो मानते थे कि ग्रहस्त आश्रम बहुत महत्तुका है तो ऐसे महर्शी बागवट के सूत्रों को मैं पिछले 6 साल से पढ़ता रहा और भारत की आज की जो परिस्थिती है मैं मानता था और आज भी मानता हूँ कि उसमें ये बहुत अनुकूल है आज हमारे भारत की परिस्थिती ऐसी है 112 करोड लोग इस देश में रहते हैं इन में से करीब 75 से 80 करोड लोग बीमार है सरकार कहती है कि सिर्फ 30 करोड लोग हैं स्वस्त बाकी सब हैं बीमार अलग-अलग बीमारियां हैं बात की बीमारियां हैं, पित की हैं, कफ की हैं और इन बीमारियों का इलाज करने के लिए भारत में कुल मिलाकर 23 लाख डॉक्टर है रजिस्टर्ड जो MBBS, BAMS और BHMS तीनों पद्धिती के हैं 23 लाख रजिस्टर्ड डॉक्टर है अगर अन रजिस्टर्ड डॉक्टर भी इसमें मिला दे तो सरकार कहती है लगबग अन रजिस्टर्ड डॉक्टर भी इतने ही है 25 लाख के आसपास तो कुल मिलाकर हम 50 लाख डॉक्टर मान लें अन्रेजिस्टर्ड और रेजिस्टर्ड तो भी मरीजों की संख्या 70-80 करोड है एक डॉक्टर एक दिन में अच्छे से अच्छे काम करे तो 30 से जादा मरीज नहीं देख पाता तो मैंने एक दिन हिसाब लगाया कि अगर 30 व्यक्ति एक डॉक्टर के सुपूर्द कर दिये जाएं तो 50 लाख डॉक्टर हैं मुश्किल से 1.5 करोड लोगों का इलाज हो सकता है और रोगी 75 से 80 करोड हैं तो बागवट्टी जी एक सूत्र लिखकर चले गए वो ये कहते हैं कि हर व्यक्ति अपनी चिकित्सा स्वयम कर सकता है और इस बात को उन्होंने कहा कि 85 प्रतिशत चिकित्सा बहुत आसान है जो कोई भी व्यक्ति स्वयम कर सकता है 15 प्रतिशत चिकित्सा थोड़ी मुश्किल है जिसमें आपको विशेशग्य की मदद की जरूरत पड़ती है तो मैंने सोचा क्यों ना ये 85 प्रतिशत चिकित्सा जो आसान है वो लोगों तक पहुँचाई जाए इस द्रश्टी से ये व्याख्यान शरंखला आयोजित की है यहाँ पर श्रीमती प्रभादेवी जैप्रकाश जी के नाम से चलने वाला एक ट्रस्ट है उसके मुख्य व्यक्ती मेरे साथ है श्रीश शुभाकान जी दाश और उनके पुत्र है प्रदीब भाई और उनके सब सहयोगी नरेंजन भाई और मेगानी जी इन सब ने मिलकर या आयोजन किया और मेरे जीवन का ये पहला व्यक्तियान है जो मैं इस विशे पर दे रहा हूँ इसके पहले इस विशे पर मैंने कहीं बाती नहीं की क्यूंकि अभी तक मैं अध्यन ही करता रहा और ये बात करने का ऐसा हो गया कि एक दिन मैं शोबाकान जी के घर खाना खा रहा था प्रदीब भाई के साथ बात हो गई कि क्यों ना इस विशह पे बात किया जाए तो ऐसे ये तै हो गया अनायास लेकिन मुझे लगा कि ये शायद सार्थक हुआ कई लोगों ने मुझे कहा और खासकर बाबु जी माने शोबाकान जी ने मुझे कहा कि तुम पुराने भाशन देना बंद कर दो वो जो पेपसी कोका कोला वाले और विदेशी स्वदेशी वाले या डबलू टियो वाले ये ही कहो शायद बहुत लोग ऐसा कहते हैं अगर ऐसा सबका मन बना तो शायद इस विशे में मैं आगे भी और जादा गहराई से रिसर्च करके बात करता रहूँगा तो अब तक हमने तीन दिन की व्याख्यान महला पूरी की है आज चौथा दिन शुरू हो रहा है तो कल तक के जितने सूत्र थे वो एक बार मैं आपको दोहरा दूँ ताकि आपको याद हो जाएं कल का सबसे पहला महत्तु का सूत्र मैंने बोला था कि आप खाना खाने के बाद पानी ना पियें पानी हमेशा डिड़ गंटे के बाद पियें कारण मैंने उसका बहुत विस्तार से बताया था उसमें दुबारा जाने की जरूरत नहीं है वो पहला सूत्र था कल का दूसरा सूत्र था कि पानी जब भी पियें तो घूट घूट भरके पियें एक-एक सिप लेकर पानी पियें जैसे आप गरम दूद पीते हैं या गरम चाय या गरम कॉफी पीते हैं और उसका कारण भी मैंने आपको समझा दिया था तीसरा सूत्र है कि आप जब भी पानी पियें तो ठंडा ना पियें कभी भी ठंडा पानी ना पियें हमेशा गुनगुना पानी हमेशा गुनगुना पानी पिए वैसे जैन दर्शन में इसी को पक्के पानी की कहा जाता है इसको बात वो बिलकुल वैग्यानिक है बागवटट जी भी उसका समर्थन करते है हमेशा गुनगुना पानी पीने की कोशिश करें आप मैंसे कई लोगों ने सवाल पूछे थे कि गर्मियों में भी क्या गुनगुना पानी पीएं बागबटी जी की माने तो गर्मियों में भी गुनगुना पी सकते हैं लेकिन कोई बहुत तकलीफ आए तो मिट्टी के बरतन का पानी आप गर्मी के दिनों में 3-4 महीने पी स पिर चौथा सूत्र ये था कल का, कि पानी कभी भी पियें तो सबेरे उठते ही सबसे पहले जरूर पियें, माने सुबह की शुरुआत पानी से करें, और उसमें मैंने बताया था कि मूँ का कुला किये बिना, वो उठते ही पानी आपको पीना है, क्योंकि रात को जब आप सोत करके भी देखा है, कि सुबह की लार, गलती से भी, आप किसी चीटी या चीटा या मक्खी पे थूख दो, वो तुरन मर जाएगा। सुबह की लार अगर आपने गलती से चीटी चीटा या मक्षी पे थूख दिया वो तुरन मर जाता है क्योंकि उसका औशदी अगुण बहुत प्रबल होता है सुबह सुबह तो जैन दर्शन ने इसको अहिंसा से जोड़ा बागवट जी ने इसको शरीर स्वास्त से जोड़ा तो ये चार सूत्र मैंने कल आपको बताए थे ये बहुत फंक्शनल है ऑपरेटिव इसके पहले पाँच सूत्र पिछले दो दिनों में मैंने बात की थी आने वाले शायद एक दिन मैं सब सूत्रों को फिर से रिपीट कर दूँगा ताकि आपको भूलने ना पाए आसानी से याद हो अभी मैं आगे बढ़ता हूँ कल के सूत्र को आगे बढ़ाते हुए मैं एक सूत्र आपके सामने रख कहता हूँ बागवट जी कहते हैं बहुत गहरी बात वो ये कहते हैं ये साद्वी जी है इसलिए मुझे आज कहना बहुत उपयोगी भी लग रहा है इस सूत्र का मैं सोचा था कि कल कहूंगा लेकिन आज कह रहा हूँ बागवट जी कहते हैं कि जब आप भोजन करें कभी भी तो भोजन का समय थोड़ा निश्चित करें भोजन का समय निश्चित करें ऐसा नहीं कि कभी भी कुछ भी खा लिया हमारा ये जो शरीर है ये कभी भी कुछ भी खा लेने के लिए नहीं है इस शरीर में जठर है मैंने आप से कहा उसमें अगनी प्रदीफ्त होती है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जब जठर में अगनी सबसे ज़्यादा तीवर हो उसी समय भोजन करें तो आपका खाया हुआ एक-एक अन्न का हिस्सा पाचन में जाएगा और रस में बदलेगा और रस मेंसे मास मजजा रखते वीर मल मूत्र मेद और आपकी अस्थियां इनका विकास होगा तो कभी भी कुछ ना खाएं ये पद्धिती भारत की नहीं है ये यूरोप की है यूरोप में डॉक्टर्स हैं वो हमेशा कहते हैं कि छोड़ा थोड़ा खाते रहो कभी भी खाते रहो हमारे ये नहीं है थोड़ा थोड़ा खाते रहो कभी भी खाते रहो आपको दोनों का अंतर समझाना चाहता हूँ बागवट जी कहते हैं कि खाना खाने का समय निर्धारित करें और समय निर्धारित होगा उस से जब आपके पेट में अगनी की प्रभलता हो बागवट जी ने इसमें बहुत रिसर्च किया और वो कहते हैं कि डेड़ दो साल की रिसर्च के बाद उनको पता चला कि जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो वो कहते हैं कि जब सूर्य का उदय होता है सूर्य का जब उदय होता है तो सूर्य के उदय होने से लगभग ढ़ाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है सूर्य के उदय होने से सूरिका उदे होना आप चिन्नई के हिसाब से सोच लीजे मान लीजे साथ बजे तो साथ बजे से लेके साड़े नौ बजे तक जठर हगनी सबसे ज़्यादा तीवर होगी हो सकता है यही सूत्र अरुनाचल प्रदेश में मैं बात करूँ तो वो चार बजे से साड़े छे का समय आ जाएगा क्योंकि अरुनाचल प्रदेश में सूरे चार बजे निकलाता है अगर मैं सिक्किम में बात करूँगा तो और पंद्र मिनट पहले हो जाएगा और यही बात अगर मैं गुजरात में जाकर करूँगा तो आपसे समय थोड़ा भिन्न हो जाए तो सूरि के साथ इसको ध्यान रखे तो सूरि का उदे जैसे ही हुआ उससे अगले धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो बागवट जी कहते हैं कि इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें वो तो एक जगए यहां तक कह देते हैं कि आप अगर संभव हो तो साड़े नौ बजे के अंदर ही लंच करें साड़े नौ बजे के अंदर ही लंच करें माने ब्रेकफास्ट गायव नाश्ता छोड़े हैं सीधे ही भोजन करें यहां तक वो कहते हैं वो यह कहते हैं कि सुबह साड़े नौ बजे तक अगर आपने भरपिट भोजन किया है तो इस मैंसे जो कुछ भी बनेगा वो एक एक बूंद एक एक अन्न का टुकड़ा एक एक दाने का टुकड़ा आपके शरीर के लिए उपियोगी होगा क्यों क्योंकि वो कहते हैं कि सुबह साथ बजे से आपके हिसाब से मैं कह रहा हूं साथ बजे से साड़े नो जठर अगनी बहुत तीबर होती है बागवट जी ने एक और रिसर्च किया था कि शरीर के जो अलग-अलग अंग है जैसे हिर्दय है और जैसे जठर है जैसे किड्नी है जैसे लीवर है इनके काम करने का अलग-अलग समय है जठर अगनी के काम करने का सबसे अच्छा समय है साथ से साड़ेनों सूर्योदै से ढाई गंटे तक फिर इसी तरह से हिर्दै के काम करने का समय है सबसे जादा ब्रह्मु महूर्त से ढाई गंटे पहले ब्रभ्मोर्त आप समझते हैं चार साड़े चार तो 2 सवा दो बजे, 1.5 बजे से ले कर 4 बजे के बीच में हर्ट सबसे ज़्यादा सक्रिय होता है और सबसे ज़्यादा हर्ट एटेग उसी समय में आते हैं किसी भी डॉक्टर से पूछ के देख लेज़े क्योंकि हिर्दय जब सबसे ज़्यादा सक्रियों होगा तो हिर्दय घाद भी उसी समय होगा इसलिए 99% हरटेटेक early mornings में ही होते हैं क्योंकि हिर्दय के काम करने का उस समय सक्रियता सबसे ज़्यादा है इसी तरह हमारा liver है इसी तरह kidney है इसकी पूरी एक सूची मैंने बनाई है बाहर पुस्तकों में है इसलिए विस्तार में मैं नहीं जाता संकेत के लिए आप से कह रहा हूँ कि हर शरीर के अंग का काम करने का एक निश्चित समय है प्रकरती ने तै किया है उसको भगवान ने तै किया है तो आपका जठर अगनी है ये सबसे अच्छा साथ से साड़े नो तो आप भरपेट खाना खाईए ठीक है फिर आप बोलेंगे जी दुपहर को भूख लगी तो थोड़ा और खा लीजे लेकिन बागवटी जी कहते हैं कि सुबह का खाना सबसे जादा अगर आज की भाशा में मैं कहूं तो आपका जो ब्रेकफास्ट है न वो हैवियर से हैवियर होना चाहिए बारी से बारी ब्रेकफास्ट जितना खाते हैं जादा भी खा लीजे कोई फरक निपड़ सुबह के नाश्टे में भरपेट खाईए फिर वो कहते हैं दुपहर का भोजन अगर आप कर रहे हैं तो इसको कम करिए नाश्टे से दुपहर का भोजन नाश्टे से कुछ कम करिए एक तिहाई कम कर दीजे और रात का भोजन दुपहर के भोजन का एक तिहाई कर दीजे अब सीदे से मैं कहता हूं अगर आप सवेरे छे रोटी खाते हैं तो दुपहर को चार ले लिजे और शाम को दो अगर आपको आलू का पराठा खाना है या गोवी का पराठा खाना है आपकी जीव स्वाद के लिए मचल रही है तो बागवटी जी कहते हैं कि सब कुछ सवेरे खाओ आलू का पराठा भी खाओ गोवी का पराठा भी खाओ मूली का पराठा खाओ जो आपको खाना है हालां कि जैन है तो आलू का पराठा तो निशिद है, मूली का भी निशिद है आपके लिए फिर अगर जो जैन नहीं है उनके लिए आपको जो जादा अच्छा लगता है खाने में मैं आपको एक वाक्य में कहता हूँ जो चीज सबसे जादा पसंद है वो सुबह खाओ रसगुला पसंद है तो सुबह खाओ रबड़ी खानी है तो पसंद है तो सुबह खाओ जलेवी खानी है तो सुबह खाओ इमरती खानी है तो सुबह खाओ जो भोजन आपको सबसे जादा पसंद है वो सुबह खाओ, पेट भर के खाओ, वो ये कहते हैं कि इसमें छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, पेट भर के खाओ, तो पेट की संतुष्टी हुई, मन की भी संतुष्टी होती है, और बागवट्टी जी कहते हैं कि भोजन में मन की संतुष्टी, पेट की संतुष्टी से ज जो गिनते हैं ना हाला कि वो है नहीं लेकिन उन्होंने जो कहा है वो pineal gland के बारे में है यह जो pineal gland है ना इसमें से बहुत सारा रस निकलता है जिनको हम hormones कह सकते हैं कुछ enzymes हैं यह संतुष्टी के लिए सबसे आवश्यक gland है pineal gland तो भोजन अगर आपको तरप्त करता है भोजन में एक तो पेट भरना है और एक तरप्त होना तरप्त करेगा तो pineal gland आपकी सबसे जादा सक्रिय है तो जो भी रस और enzyme चाहिए शरीर को नियमित रूप से समान अंतर पे निकलते रहते हैं और जो भोजन के रोगों का शिकार बना दे अगर आप तरप्त भोजन नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चित रूप से 10-12 साल के बाद आपको मानसिक कलेश होगा और रोग होंगे मानसिक रोग बहुत खराब है आप सीजोफरेनिया के शिकार हो सकते हैं डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं आपको कई ऐसी गंबीर बीमारियां हो सकती हैं बागबटी जी कहते हैं कि आप भोजन करते हुए अगर संतुष्ट नहीं हैं तो 27 तरह की बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं उनकी पूरी सूचे है जीव जगत का हर प्राणी इस सूत्र का पालन कर रहा है मनुष्य को छोड़कर क्योंकि मनुष्य को में मूर्ख मानता है हालांकि मनुष्य अपने को होशयार समझता है लेकिन मनुष्य से ज़्यादा होशयार ये जीव जगत के प्राणी है आप चुडिया को देखो चुडिया, कितने भी तरह की चुडिया, सबेरे सूरज उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है, और भर पेट खाती है, छे बजे के आसपास आप राजिस्थान में निकल जाओ, गुजरात में निकल जाओ, सब चुडिया अपने अपने काम पे ल लेगा, गाय का खाना शुरू हो जाएगा, बहस का खाना शुरू हो जाएगा, बकरी, बकरे, बेड, गधा, घोडा, सब सुबह उठते ही खाना खाना शुरू करेंगे, और पेट भर के खाएंगे, चक के खाएंगे, फिर दुपहर को आराम करेंगे, तो ये सारे जानवर, सारे जीवजन्तु आप सांप को देखो बिच्छु को देखो कीडी को देखो चीटी को देखो सब जानवर सब जीवजन्तु जो हमारी आँखों से दिखते हैं जो नहीं भी दिखते हैं ये सब का भोजन करने का समय सवेरे सूरियोदे का ही है सूर्योदय के साथ ही ये सब भोजन करते हैं इसलिए ये हमसे ज़्यादा स्वस्थ रहते हैं मैंने आपको कई बार ये कहा है आप उसको हस देते हैं किसी भी चुडिया को डाइबिटीज नहीं होता किसी भी बंदर को हर्ट अटेक नहीं आता बंदर तो आपके नज़्दीक है शरीर रचना में बस बंदर और आप में एकी अंतर है कि उसको पूछे आपको नहीं है बाकी सब कुछ एकी है आपका हिर्दय, बंदर का हिर्दय, आपका लीवर बंदर का लीवर, आपकी किड्नी, बंदर की किड्नी सब कुछ समान है, मा का गरभाश है, बंदरिया का गरभाश है, सब समान है, एक ही अंतर है, उसको पूछे आपको नहीं है, तो ये बंदर को कभी भी diabetes नहीं, कहर्थराइट्विस नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई कुछ नहीं, मेरे एक बहुत अच्छे मित्र है, डॉक्टर करनाटक में एक उडूपी नाम की जगह है वहां रहते हैं बहुत बड़े प्रोफेसर हैं मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं उन्होंने एक बड़ा गहरा रिसर्च किया उन्होंने कहा कि मैंने जिंदगी भर मनें 15-16 साल उन्होंने एक रिसर्च किया कि बंदर को बीमार तो उन्होंने तरह तरह के वाइरस और वेक्टीरिया बंदर को डालना शुरू किया कभी इंजेक्शन के माद्यम से कभी किसी माद्यम से वो कहते हैं कि मैं 15 साल असफल रहा बंदर को कुछ नहीं हो सकता और मैंने का कि आपने ये बता दिया कि ठीक है बंदर को कुछ नहीं हो सकता वो कहते हैं कि मैंने बहुत कोशिश किया कि उसके ब्लड का कॉलेस्ट्रॉल बढ़ा दू बढ़ता ही नहीं तब उन्होंने एक बिन रहस्य की बाद बताई वो आपको भी मैं बता देता हूँ कि बंदर का जो बलड है ना उसका आरेच फेक्टर दुनिया में सबसे आदर्श है और आपका आरेच फेक्टर जब नापता है ना कोई डॉक्टर तो बंदर सही कंपेर करता है वो बताता नहीं आपको ये अलग बात है कंपरिजन बंदर सही होता है कारण उसका है कि उसको कोई बीमारी आ नहीं सकती ब्लड में कॉलस्टरॉल बढ़ता नहीं ट्राइगलिसराइट कभी बढ़ता नहीं डाइविटीस कभी होती नहीं शुगर कितनी भी बाहर से इंट्रियूज करो उसके ब्लड में टिकती नहीं तो वो प्रोफेसर साब कहते हैं यार ये सब एक ही चक्कर है कि बंदर सबेरे ही सबेरे भरपेट खाता है जो आदमी नहीं खा पाता तो वो प्रोफेसर रवींदरना शानवाग ने कुछ अपने म मरीजों को कहा कि देखो बंदर की तरह से खाओ माने सुबे सुबे भरपेट खाओ तो उनके कई मरीज हैं जिनों पर उन्होंने एक्सपरिमेंट किया और वो मरीज बताते हैं कि जब से उन्होंने सुबे भरपेट खाना शुरू किया किसी की डायबिटीज माने शुगर कम हो गई किसी का कॉलेस्ट्रॉल कम हो गया किसी के घुटने का दर्द कम हो गया किसी के कमर का दर्द कम हो गया किसी का कुछ किसी का कुछ गैस बनना बंद हो गई पेट में जलन होना बंद हो गई, नीद अच्छी आने लगी, वगेरा वगेरा, सारे improvement वो बोलते हैं, होते हैं, तब से वो चिला-चिला कर कहते हैं, और ये बात बागवटे जी साड़े 3000 साल पहले कहते हैं, कि सुबह का खाना सबसे अच्छा, माने सबसे जादा खाना है, सबसे अच्छा खाना हैं, जो भी स्वाद आपको लगता है, वो सुबह ही खाईए, तो सुबह का खाना, फिक्स करिए, समय तै करिए, तो समय मैंने आपको बता दिया, सूरज उगा और धाई गंटे तक, माने साड़े 9 बजे तक, जादा से जादा 10 बजे तक आपका भोजन हो जाना चाहिए, औ और आप जानते हैं, हमारे यह चक्कर क्या चल गया है, नाश्ता थोड़ा कम करेंगे, लंच थोड़ा जादा करेंगे, डिनर उससे भी जादा करेंगे, सवा सत्या नाश, एकदम उल्टा, बागवट्टी जी कहते हैं कि नाश्ता सबसे जादा करो, लंच उससे कुछ कम कर वो लोग नाश्टा हलका ही करें तो उनके लिए अच्छा है हमारे लिए नाश्टा जादा ही करना बहुत अच्छा है कारण उसका एक ही है कि अंग्रेजों के देश में सूरे नहीं निकलता साल में आठ-ाठ महिने तक सूरज के दर्शन नहीं होते और ये जो जटर अगनी है न ये सूरज के साथ सीधे संबंदित है जैसे जैसे सूरज तीवर होगा अगनी तीवर होगी जैसे जैसे सूरज कम होगा अगनी भी कम होगी तो यूरोप और अमेरिका में सूरज निकलता नहीं साल में 8-8 महीने बरफ पड़ती है माइनस 40 डिग्री सेंटीग्रेट तापमान होता है तो वहाँ जब सूरज है नहीं तो जठर में अग्नी हो नहीं सकती तो वो नाश्टा हैवी नहीं कर सकते करेंगे तो उनको तकलीफ हो जाए इसलिए मैंने सबसे पहले दिन जो सूत्र बोला था अपनी आबो हवा, अपना परियावरण, अपना वातावरण, अपनी तासीर इसको ध्यान में रख कर ही चले तो आपके देश की जो आबो हवा और तासीर है वो ये कि हर दिन सूरज निकलता है, सुबह, निश्चित रूप से निकलता है अगले दिन भी निकलेगा, करोणों साल से निकल रहा है, अगले करोणों साल तक निकलेगा, इसलिए भारत में every morning is good morning, सबी सुबह अच्छी है, यूरोप वाले तरस्ते हैं good morning के लिए, अच्छी सुबह होती नहीं वहाँ, इसलिए हर एक आदमी दूसरे को wish करता है, may I wish you to have a good morning, इसलिए वो good morning वाले लोग हैं, हमारे यहां तो every morning is good morning, तो हम good morning में क्यों फसे हुए हैं, तो good morning से निकलिए, नमस्ते में आईए, नमशकार में आईए, वणकम में आईए, ये good morning आपके लिए काम की चीज नहीं है, और ये good morning जुड़ी हुई है आपके पेट से, जितनी अच्छी सुबह होगी, माने सूरी जितना अच्छा होगा, उतनी तीवर जठर अगनी होगी, उतना ही अच्छा भोजन करिए, तो वो कहते हैं कि सुबह का खाना आप भर पेट खाईए, माने नाश्टे को लंच में बदल दीजे, ठीक है, साड़े नो बजे तक, दस बजे तक जादा से जादा, फिर आप इसमें तरक और कुतरक मत करिए, जी हमको दुकान जाना है, हमको ओफिस जाना है, हमको दुनियादारी समालनी है, किस के लिए, इसी पेट के लिए ना, ये दुनियादारी कर किस के लिए है, आप इसी पेट के लिए ना, तो पेट तो दुर 10,000 करोड कमा लिया, क्या करेंगे डॉक्टर को ही देंगे न तो डॉक्टर को देने से अच्छा किसी गोशाला वाले को दे दीजे, पेट दुरुस्त कर लीजे तो पेट आपका है तो दुनिया आपकी है, ये आप जान लीजे, इसलिए पेट को दुरुस्ती के लिए बागवट जी कहते हैं, सुबह का खाना भर पेट खाईए, माने आप बाहर निकलें घर के, तो छक कर खाना खाके निकलें भोजन करके ही निकलें दुपहर को बारे बजे से एक बजे के बीच में जठर अगनी की तीवरता कम होना शुरू होती है तो उस समय थोड़ा कुछ हलका खाएं, माने जितना सुबह खाया उससे कुछ कम खाएं तो अच्छा है ना खाएं तो और भी अच्छा है खाली फल खालें, जूस पीलें दही पीलें, मठा पीलें आदी आदी, शाम को फिर खाएं अब शाम का बागवट्टी जी कहते हैं कि आपने एक चीज़ देखिया ना वो बहुत प्रकरती से सीखने की जरूरत है दीपक, दीपक भरा तेल का दीपक आप जलाना शुरू करिए तो पहली लौ खूब तेजी से जलेगी ठीक है? और अंतिम लौ भी तेजी से जलेगी मने दीपक जब बुझने वाला होगा तो बुझने से पहले वो बहुत तेज जलेगा यही पेट का भी नियम है जठर अगनी सुबह सुबह बहुत तीवर होगी और शाम को जब सूर्यस्त होने जा रहा है तब भी तीवर होगी बहुत तीवर होगी तो कहते हैं शाम का खाना सूरज के रहते रहते खालो सूरज डूबा तो अगनी भी डूबी तो वैसे तो जेन दर्शन में का है रात्री भोजन निशेद है बागवट जी भी यही कहते है तरीका अलग है बस आप हिंसा के लिए कहते हैं वो स्वास्त के लिए कहते हैं वो यह कहते हैं शाम का खाना तो सूरज डूबने के बाद दुनिया में कोई नहीं खाता गाय को खिला के देख लो नहीं खाएगी बेंस भी नहीं खाती, खिला के देख लो, बकरी भी नहीं खाएगी, बकरा गदे को खिला के देख लो, खाता नहीं, हाँ बिल्कुल नहीं खाता, आप खाते हैं, तो आप अपने को compare कर लीजे कि किस के साथ हैं आप, कोई जानवर, कोई जीवराशी सूरज डूबने के बाद खाती नहीं तो आप क्यों खा रहे हैं प्रकृति का नियम बागवट्टी जी कहते हैं पालन करिए वाने रात का खाना जल्दी कर दीजे सूरज के रहते रहते माने पाच-छे बजे के आसपास आपके हां सूरज डूबता है छे बजे या साड़े-छे बजे वही समय सबसे अ तो छे बज़े बीस मिनट तक, छे बज़े डूब रहा है तो पाँच बज़े बीस मिनट तक, ये हिंदुस्तान के किसी भी कोने में चले जाईए, सूरज डूबने से 40 मिनट पहले का इनिकलेगा, तो 40 मिनट पहले शाम का खाना खाली जे, और सुबह का तो सूरज निकलने क धाई गंटे तक कभी भी खा लिजे, दोनों समय पेट भर के खा लिजे, फिर कहेंगे जी रात को क्या, तो रात के लिए बागवट जी कहते हैं कि एक ही चीज है रात के लिए, कि आप कोई तरल पदार्थ ले सकते हैं, जिसमें सबसे अच्छा उन्होंने दूद कहा है, साद दूबने के बाद, मैंने आपको कल कहा था, हमारे पेट में, जठर इस्थान में, कुछ ऐसे हार्मोन्स या इंजाइम्स या रस पैदा होते हैं, जो दूद को पचाते हैं, इसलिए वो कहते हैं, सूर दूबने के बाद जो चीज खाने वाली है, वो दूद है, या पीने व फिर आप कहेंगे, जी हम तो दुकान पे बैठे हैं, छे बजे, तो डबबा मंगा लीजे, दुकान में डबबा आ सकता है, हाँ, डबबा आने में कोई तकलीफ नहीं है, दुकान में आप छे बजे बैठे हैं, डबबा आपका आ सकता है, और मैं आपको हाद जोड़ कर कह हूँ आप मैंसे कोई भी डाइबिटिक पेशेंट है कोई भी अस्थमेटिक पेशेंट है किसी को भी बात का गंवीर रोग है आज से ये सूत्र चालू कर दीजे तीन महीने बाद आप खुद मुझे फोन करके कहेंगे राजी भाई पहले से बहुत अच्छा हूँ शुगर लेवल कम हो रहा है अस्थमा मेरा पहले से कम हो रहा है ट्राइगलिस राइट चेक कर लीजे और इस सूत्र को शुरू कर दीजे तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे पहले से कम होगा VLDL, LDL आज चेक कर लीजे, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, बहुत तेजी से घटेगा HDL आज चेक करा लीजे, तीन महीने बाद चेक करा लीजे, बहुत तेजी से बढ़ेगा और HDL बढ़ना ही चाहिए, LDL, VLDL कम होना चाहिए तो ये सूत्र बागवट जी का जितना संभव हो आप इमानदारी से पालन करिए वो आपको स्वस्थ रहने में बहुत मदद करेगा अब इसके आगे का एक सूत्र बागवट जी कहते हैं कि जब भी आप खाना खाएं तो हर समय ये बात का ध्यान रखें हर समय कि दो ऐसी विरुद्ध वस्थूएं एक साथ ना खाएं जिनका गुण और स्वभाव एक दूसरे के विपरीत है दो विरुद्ध वस्थूएं एक साथ कभी भी ना खाएं ये है सीधा सूदा सूद अब आप कहेंगे हमें पता नहीं विरुध वस्तूवें क्या हैं मैं कुछ विरुध वस्तूवें की सूची बता देता हूँ डिटेल सूची तो बागबती जी ने बताई है एक सो तीन वस्तूवें है जो एक दूसरे के एक दम खिलाफ है 103 वस्तु हैं जैसे सबसे पहली वस्तु उन्होंने बोली है प्याज और दूद दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन है दूद और प्याज साथ में खाया तो 20 यों बीमारी आने ही वाली है सबसे ज़्यादा बीमारी आएंगी त्वचा की आपको सुराइसिस होगा आपको एक्जीमा होगा आपको खाज होगी आपको कुजली होगी अगर प्याज दूद साथ में खा रहे हैं तो कभी भी ना खाएं इसी तरह से वो कहते हैं कि कटहल कटहल को क्या कहते हैं कटहल समस्ते जैक फ्रूट दूद और जैक फ्रूट कभी न खाएं दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन और दूद और ऐसा कोई भी फल साथ में न खाएं जो सिट्रिक एसिड प्रधान है सिट्रिक एसिड आप समझते हैं संत्रा, मुसम्मी, नारंगी, अंगूर, खटी चीज एक खटी चीज तो आपकी बनाई हुई है एक खटी चीज भगवान की बनाई हुई तो भगवान की बनाई हुई खटी चीज है दूद के साथ जानी दुश्मन है बागवट जी ने बहुत साल रिसर्च करके बताया एक ही खटा फल है जो दूद के साथ खाएं वो है आवला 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 ही एक फल है खटा है, सिट्रिक एसिट भरपूर मात्रा में है, विटेमिन सी भरपूर मात्रा में है, केल्शियम उसमें भरपूर है, यही एक फल है जो दूद के साथ जरूर खाएं, बाकी कोई फल जिसमें खटापन है वो दूद के साथ ना खाए आम भी आम अगर खटा है तो दूद के साथ ना खाए मीठा है तब ही खाए आम और दूद कोई दोस्ती बहुत जवरजस्त है लेकिन खटे आम की दूद से दोस्ती नहीं है मीठा आम एकदम मीठा आम पका हुआ आम उसी को दूद के साथ खा सकते एक और उन्होंने गिना है वैसे तो आप जैन है तो ये बात आपके लिए लागू ही नहीं होती लेकिन जैन नहीं है इसलिए कह रहा हूँ तो कभी भी शहद और घी एक साथ ना खाएं दुनिया का सबसे खराब जहर है ये शहद और घी शहद घी साथ में ना खाएं शहद खाना है तो घी ना खाएं घी खाना है तो शहद ना खाएं इसी तरह से उड़त की दाल और दही गलती से भी साथ में ना खाएं उड़त की दाल वैसे तो मैंने कल बोला था दूइदल दूइदल में सबसे खतरनाक है उड़त की डाल उड़त की डाल के बारे में जितनी भी रिसर्चिस भारत में हुई हैं वो ये कहती हैं कि ये डालों की राजा है इसलिए ये अकेला ही खाएं इसके साथ दही नहीं खा सकते उड़त की डाल के साथ डालों की राजा है राजा अकेला ही रहता है ऐसा कहा जाता है तो कहते हैं उड़त की डाल भरपूर खाएं मना नहीं है लेकिन अकेली खाएं और बाकी जो डाले हैं अरहर की डाल हैं मूम की डाल हैं तो मैंने कल कहा था कि ये भी दूइदल में है दही तो ना खाएं लेकिन कोई मजबूरी में खाना है तो उपाए मैंने बताया था कि दही गरम खरके खाएं बने दही में भगहार लगा के खाएं ताकि तासीर गरम हो जाए उसके या मठा गरम करके खाएं तासीर उसकी गरम ह लेकिन मेरी आपको विनम रविंती है उड़त की दाल के साथ तो बिलकुल ना दही खाएं ना मठा काएं बगारा हुआ भी नहीं खाएं बागवट जी कहते हैं कि चले गई नहीं मैंने इस पर मेरे अपने शरीर पर एक्सपरिमेंट किया मैंने एक दिन कहा कि चलो खाके किया तो मेरा ब्लड प्रेशर 22 से 25 परसेंट बड़ा हुआ था फिर मैंने सोचना शुरू किया कि रोज रोज अगर मैं यह खाने लगूं उड़त की दाल और दही उड़त की दाल तो 100 परसेंट 6-8 महीने में हर्ट अटेक आई जाएगा इसका मतलब माताओं बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है दही बड़ा कभी भी नहीं क्योंकि दही बड़ा में उड़त की दाल का बड़ा अगर है तो दही बिलकुल नहीं अगर आपको दही बड़ा खाना ही है तो मूंग की दाल का मुंग की दाल का बड़ा है दही बगार कर या मठा बगार कर आप ले सकते हैं उड़त की दाल का बड़ा अगर बनाया है तो दही के साथ तो गलती से भी नहीं उड़त की दाल का बड़ा सीधे चटनी से खा सकते हैं दही से नहीं और अगर शादी ब्याह है आपके घर में तो मीनू बनाते समय ध्यान रखें कि महमानों को उड़त की दाल का बड़ा और दही ना परोसें नहीं तो दोहरे पाप के भागीदार बने आप अपना तो नाश करेंगे या आने वालों का भी नाश करेंगे और अतिती देवता है उ यह चीज इसके साथ ना खाए यह चीज इसके साथ ना खाए तो बागवट जी कहते हैं दो विरोधी चीज़ें साथ में ना खाए और वो कहते हैं कि अगर आपने यह सूत्र धारन कर लिया तो जिंदगी पर आप निसंग कोच बिना किसी रोक के जीवन बिता सकते हैं तो आज का एक सूत्र मैंने बोला, फिर ये दूसरा सूत्र हुआ, अभी तीसरे सूत्र पर चलता हूँ, आज का. बागवट जी कहते हैं कि खाना आप जब भी खाएं, जब भी खाएं, तो उसको जमीन पर बैठ कर ही खाएं. जमीन पर बैठ कर खाएं. मैं जैसे बैठा हूँ न, इसको आयुरुवेद की भाषा में कहते हैं, सुख आसन, ये आसन में खाना खाएं. क्यों खाएं जी? प्रशना आएगा आपके मन में. तो बागवट जी समझाते हैं कि जब आप इस आसन में बैठते हैं, सुख आसन में, तो आपके शरीर का जो जटर है न, ये जो है, सबसे ज़्यादा तीवर है. और इस आसन में इसकी तीवरता हमेशा मेंटेन रहते हैं. आप अभी कुरसी पर बैठे हैं, इसमें तीवरता घड़ जाती है. और खड़े हो जाएं तो बिल्कुल कम हो जाएगी. कारण क्या है? आप शरीर के बारे में थोड़ा जानते हैं न, हमारे शरीर में कई चक्र हैं, कई चक्र हैं, एक चक्र जो है न, ये जो पीछे है, जहां पर आपका हिप जोइंट्स और आपका ये जो मन का होता है, जहां मिलते हैं, वो सबसे महतुपूर्ण चक्र है. ये प सूस करना चाहते हैं तो जमीन पर बैठके ही खाएं और वो यह कहते हैं कि भोजन की जो थाली है वो आप बैठें उससे थोड़ा उपर रहे मानि पट्टा रखके या स्टूल रखके थाली उस पर ऐसे बैठके खाएं बागबटी जी ने और एक बात कहिए कि सबसे अच्छा तो यह है सुख आसन जिसमें आप बैठकर खाना खाएं वो कहते हैं और एक आसन है जिसमें आप खाना खा सकते हैं बाकी किसी में भी नहीं वो गाय का दूद जब निकलते हैं कैसे बैठते हैं बस उस इस्थिती में भी आप खाना खा सकते हैं उकडू गाय दूद निकालन का जो इस्थिती है बैठने का उस इस्थिती में बैठके आप खाना खा सकते हैं लेकिन वो आपके लिए नहीं है इसको ध्यान से सुन लीजे क्योंकि आगे उन्होंने एक वाकिलिक दिया कि जो शरीर श्रम जादा करते हैं जो शरीर श्रम जादा करते हैं जैसे किसान जैसे ह हमारे कारीगर मजदूर उनके लिए उकडू बैठकर खाना खाना सबसे अच्छा खाते भी हैं माने वो चेले हैं सब बागवट के और आप जो शरीर श्रम कम करते हैं आपके लिए इस आसन में बैठकर खाना खाना अच्छा अब आप आज से एक observation कर लीजे कि जितने लोग इ परιशान है कि उनका पेठ आगे निकलाया है वो इस आसन में बैठकर खाना खाना शुरू कर दें और तीन महीचे के बाद फिर देखें तो उनका पेठ पहले से कम ही होगा आगे नहीं है और यह जो डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खाईंगे पेठ आगे निकलता ही आएगा क्योंकि कुरसी आपके लिए बनी नहीं है यह अंग्रेजों के लिए बनी है अंग्रेजों के लिए कुरसी इसलिए बनी है कि ठंड बहुत है न तो जॉइंट्स कड़क रहते हैं उनके सभी जॉइंट्स कड़क होंगे कठोरता आएगी आपके यहां गर्मी बहुत ह तो आपके joints में flexibility है, तो आप आसानी से जमीन पर बैठ सकते हैं, कोई अंग्रेज नहीं बैठ सकता, जैसे मैं बैठाओ, अमरीकी नहीं बैठ सकता, क्योंकि घुटने कड़क हैं, hip joints कड़क हैं, बैठने में तकलीफ है, तो उन्होंने अपनी तकलीफ को कम करने के लिए कुरस टेबल पर खाना ना खाएं, तो आप कहेंगे जी ले लिया, तो बहुत सारा कचरा भर रखा है, आपने घर में क्या करेंगे उसका, हमको हिंदुस्तानियों को पिछले 60-70 साल में या 100 साल में एक गजब बीमारी हुई है, दुनिया भर का कचरा घर में लाके रखना, हाँ, ये इतनी खराब बीमारी आईए है हमको, कि बिना सोचे, बिना समझे, कचरा लाला के घर में रखना, रसोईओं में मैं घरगों में जाता हूना, टीन टपरे के इतने डब्बे होते हैं, खाली हैं, फेकेंगे नहीं, समाल के, समाल के, कब काम आईगे मालूम नहीं, लेकिन वो भरते ही जाते हैं, भरते ही जाते हैं रसोई में इतने डिब्बे डबियां हैं काम के शायद उसमें आधे भी नहीं है लेकिन रखा हुआ है पता नहीं कच्रे से इतना मोह क्यों है जो बाहर फेगना चाहिए वो घर में सजा सजा के रखा हुआ है और फेकने की बात करो, हरे, पता नहीं, कभी काम आ जाए, और वो कभी 60 साल में भी नहीं आता, 100 साल में भी नहीं आता, तो उसी कच्रे में मैं गिनता हूँ आपकी डाइनिंग टेबल, अब आप जरा हिसाब निकालो जी, ये आपने लाके रखी है डाइनिंग टेबल, मान ल रुपए स्क्वेर फिट और पचास स्क्वेर फिट आपने घेर के रखा है, जरा जोड़ लो ना, तीन हजार में पचास का गुणा करके, और रोज का हिसाब निकाल लो, तो एक तो खरीदा तब आपने पैसा बरबाद कर दिया, अब इसको जगे को घेर के बरबाद कर दि आपने, तो अगर बन सके तो डाइनिंग टेबल निकाल दे, नहीं निकाल सकते तो कोने में रख दे, अब आखरी बात, आप कहेंगे राजी बाजी कुछ तो ऐसी बात करो, यह डाइनिंग टेबल ले आए तो इसका कुछ तो उपयोग करो, तो अगर आप सच में इमानदा इसे डाइनिंग टेबल पर बैठ के ही खाना खाना चाहते हैं, तो कुरसी पर ऐसे बैठ जाएं, जैसे मैं बैठा हूँ, डाइनिंग टेबल की कुरसी है ना, वो है, आपको उससे छूटता नहीं है, तो बागबटे जी तो मना करते हैं, मैं उसमें एक सजेशन दे रहा कि जैसे मैं आसन में बैठा हूँ, कुरसी पर भी ऐसे बैठ जाएं, आलती पालती मार के, फिर खाली जाएं, लेकिन अच्छा तो नहीं है, लेकिन बीच का कोई रास्ता तो है, अब डाइनिंग टेबल निकले, इसमें तो समय लगेगा, क्योंकि मन से नहीं निकलती, शरी पर ऐसे बैठ जाएं, आसन मार के, आलती पालती मार के, फिर खाली जें, और नहीं है, अगर डाइनिंग टेबल तो बहुत सुखी है, मत लाइए, मेरी तो विंती है, मत लाइए, उसकी जगह लाना है, तो छोटे-छोटे पट्रे ले आए, जो आपके रसोई में बैठके आप खाएं तो बहुत अच्छा है, अब आगे का एक सूत्र, बहुत अच्छा सूत्र है, बागवट्टी जी कहते हैं कि खाना जब दुपहर को खाएं, और सुबह खाएं, सुबह और दुपहर, ये दो बात, वो ये कहते हैं कि दुपहर और सुबह का खाना खाएं, वैसे ऐसे के अगर 15 का खाना अगर 10 वजे खाए या 12 वजे खाया या 11 वजे खाया तो खाते ही विश्रानति लेंaden कब तक 20 ब् directions 20 मेनट 20 मिनट विश्रानति लेंड और उस को उन्होंने explains किया है कि वह विश्रानति जो होनी चाहिए वह आपके शरीर को जो बाया हाथ है, इसको नीचे करके दाए हाथ को उपर करके वाम कुक्षी अवस्था में लेटे है अब वाम कुक्षी को सरल भाशा में समझाता हूँ भगवान विश्णु को लेटे हुए देखा शेशनाग पर बस उसी परिस्थिती में लेटे है उसी इस्थिती में लेटे है विश्णु भगवान शेशनाक पर लेटे हुए वो वामकुक्षी की अवस्था है खाना खाने के बाद हमेशा दुपहर को और सुबह इस अवस्था में जरूर लेटे है क्यों लेफ्ट साइड आप जानते हमारे शरीर में दो नाडिया है वैसे जब आपकी चंदर नाड़ी कम हो भोजन पचाना है सुबह का दुपहर का सूरी नाड़ी तीवर होनी ही चाहिए तो लेफ्ट साइड में लेटो तो तुरंद सूरी नाड़ी शुरू हो जाती है वैसे तो आगर आप स्वस्थ है तो खाना खाते ही आपकी सूरी नाड़ी अपने आप शुरू हो जानी चाहिए नहीं हो रही है तो लेफ्ट साइड में लेट जाएए लेट तो ही शुरू हो जाए 20 मिनट जरूर लेट है फिर आप कहेंगे जी नीद आ गई तो बागवटी जी कहते हैं ले लो एक जपकी वो ये कहते हैं रोको मत इस नीद को जो सुत्र उनों ने लिखा है कि दुपहर भोजन के बाद या सुबह भोजन के बाद अगर आपको आलस से है शरीर में तो वो कहते हैं कि बिना संकोच इस जपकी को ले लो 20 मिनट की जपकी ले लो ज़ादा से ज़ादा 40 मिनट की ले लो इसके आगे ने तो अगर आप भोजन के बाद विश्रानती ले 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 20 से 40 मिनट तो अगले आधे दिन काम करने को बहुत इनरजी आपके पास आएगी आप चाहें तो आज ही करके देख ले मैं इस सूत्र को वैसे कल विस्तार से समझाने वाला हूँ बागवट जी ने कल एक सूत्र मने कल मैं उस सूत्र को लूँगा उसमें उन्होंने ये कहा है कि शरीर के 14 वेग होते हैं वेग उनको कभी भी रोके नहीं उसमें से निद्रा है नीद जो है न ये एक वेग है तो वो कहते हैं कि दुपैर के खाने के बाद अगर आलस से आ रहा है तो ये स्वाभाविक है क्योंकि खाना खाते ही जठर अगनी प्रदीप्त होगी अगनी प्रदीप्त होने के लिए मैंने आपसे कल समझाया था ना ब्लड की जरूरत पड़ेगी तो शार्य शरीर का खून पेट में रहता है जब तक खाना पचता है तो बाकी अंगों को खून की कमी है तो प्रेशर बढ़ेगा सारा खून एक जगे आएगा तो दूसरे अंगों पे तकलीफ आएगी के नहीं तो ब्रेइन को प्रेशर आता है तो ब्रेइन रिलेक्स होना चाहता है इसलिए भोजन के बाद आपको सुस्ती आएगी ही ये प्रकरती का नियम है तो आप ले लेना उस नीद को छोड़ते क्यों है बहुत कीमती है लोगों को मिलती नहीं गोलिया खाते हैं फिर भी नहीं आती करोड़ों रुपए लेने वालों को मैंने देखा है आती नहीं है नीद आपको आ रही है तो बात बहुत सुखी हैं तो आप दुपहर की जपकी लेल हैं मैं आपको और एक छोटी सी जानकरी बताओं कि बागबट्य जी के इस सूत्र पर यूरोप और अमेरिका में बहुत那麼 हो रही है आजू आजकल आस्ट्रेलिया में ब्राजील में और मेक्सिको में कई कमपनिया ऐसी हैं जिनोंने लंच के बाद ब्रेक देना शुरू किया है अपने करमचारियों को और ब्राजील और मेक्सिको और आस्ट्रेलिया तीनों देश की सरकारें 2008 में कानून बनने जा रही है कानून बनने जा रहा है कि हर एक करमचारी को लंच के बाद जबकी लेने के लिए ब्रेक देना कमपल सरी है तो सभी कमपनियों को ओरडर आया है सरकार का कि अपने ओफिस की डिजाइन इस तरह से करो कि कोई भी करमचारी जहां बैठकर काम कर रहा है वहाँ जबकी भी ले सके जिन कमपनियों में ये चल रहा है सिलसला मैंने उनसे इमेल से कान्टेक्ट किया कि भईया ये तुम को कहां से याद आ गया ये तो बागबटे जी साड़े तीन हजार साल पहले कहके गए तो उन्होंने का ये आप किया साड़े तीन हजार साल पहले था हमारे याँ अब पहुँचा है हमको अब पता चला है हमने इस पे रिसर्च शुरू किया है तो उन्होंने ये महसूस किया है तनका उतनी ही है बस एक जपकी लेने की छूट उनको मिली है काम बढ़ गया उनका तो आप भी महसूस कर सकते हैं और माताओं बहनों को तो विशेश विंती है क्योंकि आपका घर का काम भी कुछ कम नहीं है किसी भी फैक्टरी को चलाना बहुत आसान है घर चलाना बहुत मुश्किल काम है और घर में भी सबसे मुश्किल काम है बच्चों को बढ़ा करना मैं मानता हूँ दुनिया में इससे बढ़ा कोई काम ने तो आपको काम तो घर में भी है, आप भी भोजन के बाद एक जपकी लेने का नियम बना ही लो, सब काम छोड़ कर जपकी ले लो आपे, क्योंकि मैं आपसे ये कह रहा हूँ, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, कि आपके शरीर के स्वस्थ रहने से ज़्यादा बड़ा कोई काम नहीं है दुनिया, जो आपका शरीर दुरुस्त रहेगा, तो घर आगे भी ठीक से चलता रहेगा, इसलिए कोई संकोच नहीं, कोई लिहाज नहीं, कोई शरम नहीं, सास की शरम पती की शरम नहीं, बच्चों की शरम नहीं. आपने दुपेर का खाना खाया, जपकी ले ही लो. 20 मिनट से 40 मिनट. जिन्दगी आपकी सुखी रहेगे. जिन्दगी भर आप सुखी रहेगे. इसमें कोई शरम की बात नहीं है, ये शरीर की जरूरत है. जैसे भूख लगती है, तो हम खाना खाते हैं इसमें क्या शरम करते हैं वैसे ही खाना खाते ही blood pressure बढ़ता है और brain को ज़्यादा pressure बरदाश्ट नहीं है तो नीद लेना ही शरीर के लिए अच्छा है तो आप ये कर लो पुरुशों के लिए भी मेरी विंती है आप कहेंगे जी दुकान में व्यवस्था नहीं कुछ बना लो आगे पीछे कुछ तोड़ ताड़ के ऐसी व्यवस्था कर लो कि खाते ही पैर सीधे करने को कुछ तो हो जाए आप कहेंगे जी बैंक में काम करते हैं बीमा कंपनी में काम करते हैं तो हिंदुस्तान में क्यों नहीं बाग बट्ट तो हिंदुस्तान के थे तो आपकी बैंक और वीमा कमपनियों में भी कोशिश करो लेकिन आपको मालूम है ये जो हमारा BPO सेक्टर है यहां तो हो गया है गुणगाओं में चालू हो गया उन्होंने चालू कर दिया दुपहर को खाने के बाद जपकी लेने की छूट देना शुरू कर दिया तो अगर वहां हो रहा है BPO सेक्टर में IT सेक्टर में तो सब जोगे हो जाएगा धीरे धीरे ये आ जाएगा अब मैं आपको एक उल्टी बात कहता हूँ गुजरात में जाता हूँ मैं राजिस्थान में जाता हूँ जैपुर जैसे शहर में राज़कोट जैसे शहर में तो दुपहर को सारा बजार बंद रहता है राजकोट में हजारों क्रोड का बिसनिस होता है रोजका, दुपहर को कोई दुकान पर नहीं मिलेगा, क्रोड़ पती से क्रोड़ पती, कहा है जी खाना खाके जपकी ले रहें, बहुत सुखी लोग हैं। काठिया वाड में मैंने देखा है क्या पोरबंदर क्या राज़कोट क्या जामनगर क्या जूनागर क्या अम्रेली दुपहर को बजार खुले गई नहीं और मैंने तो ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि ग्राहक आके खड़ा करोड़ों रुपए लेके सेड़ जी कहेंगे जी शाम को आना चार मज़े के बाद अरे सेड़ जी मेरे पास बैक बराय रुपियों का शाम को ले आना मुझे अभी इतनी फुरसत नहीं है मैं नीद ले रहा हूं बहुत सुखी लोग है समय का सही सदुपयोग कर रहा है अब कुछ लोग गालिया देते ह क्या निकम्मे लोग हैं दुपहर को सोते हैं, सो नहीं चाये, पुना में आप चले जाएए, पेशवाई के जवाने से, पुना के लोग दुपहर को खाने के बाद जरूर नीद लेते हैं, पेशवार ने इसके लिए बहुत प्रचार किया था, बागवट के इस सूत्र का तो वहाँ भी है, पूना में भी है जो पुराने शहर है ना हिंदुस्तान में हर जगे ये देखने को मिलेगा दुपहर के खाने के बाद सब जबकी लेंगे ही तो करनाटक में भी है तमिलनाडू का मुझे मालूम नहीं क्योंकि ज़्यादा में घूमा नहीं लेकिन आप ये ध्यान रखो कि ये जो नियम आप पालन करो तो ये प्रकरती के अनकूल है शरीर के अनकूल है इसलिए इसमें शरम नहीं, जियक है अच्छा, अब इसका उल्टा सूत्र है आगे का वो ये कहते हैं कि दुपहर और सुबय के खाने का अगर आपने नीद लिया है खाने के तुरण बाद तो रात का भोजन माने शाम का भोजन रात से मतलब हमेशा शाम ध्यान रखना तो शाम के भोजन के बाद कभी भी विश्यानती नहीं लेना उल्टा है विल्कुल सुबह का भोजन किया तब तो विश्रांती जरूरी है शाम का भोजन किया तो दो घंटे तक विश्रांती नहीं लेना दो घंटे माने छे बजे खाना खा लिया तो आठ बजे ही जाना सोने के लिए उसके पहले नहीं पांच बजे खाया तो साथ बजे, दो घंटे तो विश्रान्ती लेना ही नहीं, क्यों सुबह का जो है क्रम शाम को उल्टा है, सुबह सूरी का प्रकाश है, पवन का इसपर्ष बहुत तीवर है, शाम को सूरी का प्रकाश बिलकुल नहीं है, तो शरीर की बायो केमिस्ट्री पूरी बदल जाती है, सुबह और शाम, सुबह कच तरे के हर्मोंस हैं, शाम को दूसरे तरे के हर्मोंस हैं, तो शाम के लिए वो अब्जर्वेशन करके कहते हैं, कि कभी भी खाने के बाद तुरंत सोना नहीं, अगर सोएंगे तो हरट अटेक, डाइबिटी, सब बीमारी आने की संभाव, तो शाम को खाने के दो घंटे बाद तक ना सोएं, सुबह खाते ही जरूर विश्रानती लें, अब आके एक तीसरा सुत्र उनोंने लिखा है, दोनों को शायद मिलाया उनोंने, वो कभी भी एक्स्ट्रीम पे नहीं गए, बागवट जी, बीच में ही रहे, मिडल मारग हैं, मद्य मारग हैं, वो यह कहते हैं कि सुबह और शाम को अगर जो आप ये दोनों नियम पालन नहीं कर पाते हैं, किसी कारण से, करें तो बहुत अच्छा है, नहीं कर पाते हैं, तो वो यह कहते हैं, कि 10 मिनट के लिए वज्जरासन में जरूर बैठ जाएं, सुबह और शाम दोनों, सुबह का नियम अगर आप पालन नहीं कर पाते हैं, माने विश्रांती नहीं ले पारें, किसी कारण से, और शाम का भी नियम पालन नहीं कर पारें, दो घंटे तक आपको सोना नहीं है, किसी भी कारण से, कारण कुछ भी हो, तो वो यह कहते हैं, व प्राणायाम और योग में महर्शी पतंजली ने कहा है कि भोजन के बाद जो किया जाने वाला आसन है वो ये एक ही है बाकी कोई आसन आप नहीं कर सकते हैं और महर्शी पतंजली कहते हैं महर्शी पतंजली बागवट के बाद के हैं महर्शी पतंजली कहते हैं कि अगर वज्र व्रके जैसा ही होता वज्राप समझते हैं एक दम कठोर मजबूत और अब मैंने हिंदुस्तान के कई लोगों को देखा गांदी जीएको तो मेरे आँखों से नहीं देखा शुबा कांजी ने देखा यह गांदी जी घंटों घंटों वज्रासन में बैठते थे घंटों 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 और आप देखो एकदम पतला दुबला शरीर और अंग्रेजों की लाठी खाने को हमेशा तैयार वो वज्रासन की क्रपा है गांदीजी गांदीजी कोई आसन नहीं करते थे कोई प्राणायाम नहीं करते सुबह घुमने जरूर जाते थे लेकिन हमेशा ये वजरासन में जब मौका मिला बैठ गए जब मौका मिला बैठ गए और घंटों घंटों तीन-तीन घंटे तो लोगों ने उनको देखा बिना हिले-डुले वजरासन में बैठ के चिट्थी लिख रहें किताब पढ़ रहें वगरा वगरा तो दस मिनट तो कन्यूनतम करें ही जादा से जादा अगर आप कर सकें समय समय पर वजरासन में बैठते रहें तो शरीर की बहुत सारी क्रियाएं एकदम दुरुस्त रहते हैं ये तीन सूत्र हुए और एक चौथा सूत्र बता देता हमारे बागवट रिशी कहते हैं कि आप जब खाना खा रहे हैं तो खाना खाते समय आपका चित और मन दोनों शान्त रहने चाहिए चित और मन दो अवस्थाएं चित की है मन की है मौडरन साइंस में न चित है न मन है वो ब्रेन की बात करते है माइंड की बात करते है माइंड अलग है मन अलग है ब्रेन अलग है चित अलग है तो खित और मन दोनों शान्त रहें तो चित और मन को शान्त रखने का क्या उपाय है तो शायद इसी के लिए हमारे देश में य खाने के पहले या इश्वर की प्रार्थना करें खाने के पहले अगर इश्वर की प्रार्थना आप कर रहे हैं कोई सूत्र बोल रहे हैं तो निश्चत रूप से आपके मन और चित्त में शांती आएगी तो खाने के पहले मन और चित्त को शांत करें बजन के द्वारा या तो भगवान की प्रार्थना के द्वारा कोई मंत्र के द्वारा कोई सूत्र के द्वारा जैसे आप करना चाहें वो करें और एक सूत्र बहुत महत्तुका वैसे तो मैं परसों कहने वाला हूँ लेकिन आज मैं कह रहा हूँ इसलिए क्योंकि वो इस से जुड़ा हुआ है बागवट जी एक जगे लिख रहे हैं सूत्र में कि जब भी आप विश्रान्ती लें सुबह या शाम माने रात को सोएं या दिन में सोएं तो हमेशा दिशाओं का ध्यान रखके सोएं अब यहां पर वास्तु गुज गया वास्तु शास्त्र वास्तु भी विग्यान है तो वो कहते हैं कि इसका जरूर ध्यान रखें क्या ध्यान रखें तो वो कहें हमेशा आपको विश्रान्ती लेते समय सिर सूर्व की दिशा में रहे सूरी के देशा माने पूर्व के देशा और पाउं पश्चिम में रहे और वो कहते हैं कि अगर कोई बहुत मजबूरी आ जाए कोई भी मजबूरी के कारण आप पूर्व में सिर नहीं कर सके तो दक्षण में जरूर कर ले साउथ में और कोई मजबूरी हो तो दूसरी दिशा है दक्षण दक्षण में सिर रखें उत्तर में पाउं आगे के सूतर में बागवट जी कहते हैं कि उत्तर में सिर करके कभी भी ना सोएं उत्तर नौर्थ फिर आगे के सूतर में लिखते हैं कि उत्तर की दिशा मुरत्यू की दिशा है सोने के लिए उत्तर की दिशा दूसरे कई कामों में बहुत अच्छी है पढ़ना है, लिखना है अभ्यास करना है तो उत्तर में मुह रखके करें लेकिन सोने के लिए उत्तर बिलकुल निशिद्ध है अब बागवटे जी ने लिख दिया मैंने देखना शुरू किया जब से ये पढ़ा तो मैं गाउं में भी बहुत जाता हूं तो कई बार गाउं में मैंने ऐसी इस्तती देखिये किसी का मृत्ती हुई तो मुझे अंतिम संस्कार में जाना पड़ा तो मैं देखता हूँ कि वहाँ पंडिजी खड़े हो गए अंतिम संसकार के सूत्र बर्ला तो पहला ही सूत्र वो बोलते हैं संस्कृत में हर गाहों में पंडिजी मृत का शरीर उत्तर में करो, मने सिर उत्तर में करो पहला ही मंत्र है पहला ही मंत्रों बोलेंगे मृत व्यक्ति का सिरुत्तर में करो और हमारे देश में आरी समाज के एक संस्थापक रहे स्वामी द्यानिंद सरस्वती उन्होंने भारत में जो संसकार होते न जन्म का संसकार है गर्बाधान संसकार है मृत्यू भी एक संसकार है तो उन्होंने पुस्तक लिखी है संसकार विधी उसमें पहला ही सूत्र है म्रत्यू के लिए तो उसमें वो कह रहे हैं कि सबसे पहले मृत व्यक्ति का सिरु उत्तर में करो उसके बाद विधी शुरू करो अब ये तो हुआ बागवट्ट जी का दयानन जी का वगरा अब मैं विज्ञान जोड रहा हूँ इसमें ये मेरा अपना explanation है क्यों आज का जो हमारा दिमाग है ये क्यों के बिना मानता नहीं हाँ क्यों क्यों ऐसा करें कारण उसका बिलकुल साफ है आधुनिक विज्ञान ये कहता है कि आपका जो शरीर है और आपकी जो प्रत्वी है इन दोनों के बीच में कोई बल काम करता है प्रत्वी और शरीर के बीच में इसको हम कहते हैं गुरुत्तु आकर्शन बल gravitational force अब ये कैसे काम करता है प्रत्वी के बारे में आप जानते हैं प्रत्वी का उत्तर, प्रत्वी का दक्षन ये दोनों सबसे ज़्यादा तीवर है गुरुत्व आकर्शन के लिए प्रत्वी का उत्तर, प्रत्वी का दक्षन एक चुम्बक की तरह से काम करता है गुरुत वाकर्शन के लिए आपका जो शरीर है इसका ये है उत्तर सिर जो है ना शरीर का उत्तर है और पाउं दक्षिन है तो सिर का उत्तर और प्रत्वी का उत्तर आप अगर प्रतिवी में उत्तर की दिशा में सिर करके सो गए बागवत जी कहते हैं नहीं सोना, मानलो सो गए तो आपका सिर का उत्तर और प्रतिवी का उत्तर उत्तर दोनों साथ में आए तो force of repulsion काम करता है विज्ञान ये कहता है force of repulsion माने प्रतिकरशन बल लगेगा तो आप ऐसे ऐसे समझो इसको कि ये उत्तर है और आपने उत्तर में सिर किया तो उधर से एक प्रतिकरशन बल आपके शरीर पर काम करेगा तो ये प्रतिकरशन बल जब शरीर पर काम करेगा धक्का देने वाला बल तो आपके शरीर में संकुचन आएगा कॉंट्रेक्शन और शरीर में अगर संकुचन आया तो ब्लड प्रेशर पूरी तरह से कंट्रोल के बाहर जाएगा क्योंकि ब्लड को भी प्रेशर आएगा क्योंकि शरीर को प्रेशर आया ना तो शरीर में खून है खून को भी प्रेशर आएगा और अगर खून को प्रेशर है तो नीद आएगी ही नहीं मन में हमेशा धड़ पड़ धड़ चलती रहेगी हिर्दय की गती हमेशा तीवर रहेगी तो उत्तर की दिशा प्रत्वी की है जो नौर्थ पोल कहलाती है हमारे शरीर का उत्तर ये है सिर अगर ये दोनों एकी दिशा में हो force of repulsion काम करेगा प्रतिकरशन बल लगेगा शरीर में संकुचन आएगा नीद आएगी ही नई अब इसका उल्टा कर लो आपका सिर दक्षण में कर दो ठीक है प्रत्वी का दक्षण में आपका सिर कर दो तो आपका सिर तो नौर्थ हुआ और प्रत्वी का दक्षण हुआ साउथ हुआ तो आपका नौर्थ माने उत्तर और प्रत्वी का दक्षन ये दोनों एक दिशा में हैं तो force of attraction काम करेगा एक बल आपको खीचेगा और अगर आपके शरीर पर खीचाओ पड़ेगा मान लिजे आप लेटे हैं और ये प्रत्वी का दक्षन है और इधर आपका सि आएगा जैसे ही शरीर थोड़ा सा बढ़ा तो बॉड़ी में रिलेक्सेशन आ गया आप अंगड़ाई लेते ना शरीर को तान देते हैं फिर क्या लगता है बहुत अच्छा लगता है क्योंकि शरीर को ताना तो उसके बाद शरीर में थोड़ा बढ़ा हुआया आप बहु सिर करेंगे तो force of repulsion है force of repulsion में शरीर पर दबाव पड़ता है force of attraction में खिचाओ पड़ता है खिचाओ और दबाव एक दूसरे के विपरीत हैं दबाव से शरीर में संकुचन आएगा तो खिचाओ से शरीर में थोड़ा सा फैलाओ आएगा तो फैलाओ है तो आप सुखी नीद लेंगे और उस पर दबाओ है तो नीद नहीं है इसलिए उन्होंने बहुत बहतरीन विशलेशन दिया है ये विशलेशन मैं मानता हूँ जिंदगी के सारे मानसिक रोगों को खतम करने का अकेला है सूत्रे नीद अच्छी अगर ले रहे हैं आप तो समझ लीजे दुनिया में बहुत सारी चीज़ें आपके शरीर से बार भोजन अच्छा है नीद अच्छी है और क्या चाहिए तो आप नीद अच्छी लें ब्रेन हमेशा आपका force of attraction पे रहे इसके लिए दक्षण में सिर करके सोना बहुत अच्छा और नहीं तो पूर्व में करना अब पूर्व क्या है पूर्व के बारे में प्रत्वी पर रिसर्च करने वाले सब वैग्यानिकों का कहना है कि पूर्व नीट्रल है पूर्व जो है ना नीट्रल है ना तो वहां force of attraction है जादा ना force of repulsion है और अगर है भी तो दोनों एक दूसरे को balance किये हुए है इसलिए पूर्व में सिर करके सोईंगे तो neutral आप भी रहेंगे तो आसानी से नीद आएगी और अच्छे नीद आएगी पश्चिम का आप पूछेंगे जी पश्चिम के लिए अभी research होना बाकी है बागवट जी मौन है उस पर कोई explanation देकर नहीं गए है औ और आज का science भी लगा हुआ है कोई research अगर आ गई तो मैं जरूर आप तक प्रिशित करूँगा पश्चिम के बारे में सोने के हिसाब से वैसे तो बहुत research हो चुकी है पश्चिम पर वास्तुवालों ने बहुत काम कर लिया है कि पश्चिम में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए लेकिन सोने के हिसाब से sleep के हिसाब से जो सूत्र में बात कर रहा हूँ वो research पश्चिम पर कम हुई है पूर पर हो चुकी है दक्षन पर बहुत हो चुकी है उत्तर पर तो सबसे ज़्यादा हो चुकी है तो ये तीन दिशाओं को ध्यान में रखना है सोते सब म उनने category बना दे तो वो कहते हैं जो साधू है जो सन्यासी है जो ब्रह्मचरिका पालन कर रहे हैं जो ग्रहस्त जीवन नहीं जी रहे हैं जो दुनिया की मोह माया से दूर है इन सब को पूर्व में ही सिर करना हमेशा और जो दुनिया चला रहे हैं घर चला रहे हैं ग्रहस्त चला रहे हैं पत्नी के साथ रह रहे हैं बच्चों के साथ उनको दक्षण में ही सिर करना अब यहां बिलकुल क्लियर हो गया अब कोई confusion नहीं रहना चाहिए आप जितने लोग हैं सब अपना परिवार चलाने वाले घर ग्रहस्ती चलाने वाले दुनिया चलाने वाले लोग हैं तो आप तो आज ही अपने बैड की position बदलो दक्षण में सब के सिर होने चाहिए बैड के और मेरे जैसे लोग जो शादी नहीं करते ब्रह्मचारी हैं वगरा वगरा इनको पूर्व में ही सोना साधू जी साधवी जी जो भी हैं जिनको अपने जीवन में नेश्ठि नहीं है आप अपना याद रखो मैं मेरा याद रखता है अच्छा आज के लिए इतने ही सूत्र अब आप सवाल पूछ सकते हैं सिर के लिए हैं हाँ सरीर की खिचाई होती है तो क्या जिन बच्चों की हाइट कम है उनको कंपल सरी हम सूथ फिसिंग सुलाइए जरूर सुल जिन बच्चों की लंबाई आपको कम लग रही है आप हमेशा उनका सिर दक्षन में रख्के सुलाइए थोड़े तीन-चार साल के बाद आपको खुद महसूस हो जाएगा लंबाई बढ़ती हुई दिखाई देगी छैव बाई कब बताया था सुबह उड़ता ही पाणी बीना चाहिए लेकिन जैन धरम में यह बदता है कम से कम 48 मिनिट बाद मैं खुछ पीव लेना चाहिए है जो जैन दर्शन में 48 मिनिट का नियम है ना सूर्योद होने के 48 मिनिट के बाद वो बिलकुल नियम सही है पक्का है वो नियम क्या है वो हमें समझने की बात है वो नियम ऐसा है जो पानी है ना पानी बहुत सारी जीवराशियों का संग्र है अब यह थोड़ी सूक्ष्म की बात है मैं जाना नहीं चाहता था लेकिन सूक्ष्म जीवराशियों का संग्र है आप चाहें तो पानी में लेंस लगा के देखें करोडों करोडों सूक्ष्म जीव आपको दिखाई देंगे इधर उदर भागते घूमते अगर देख लें तो दिली नहीं करें पानी पीने के लिए यह तो सुबह सुबह क्या होता है कि आपका जो मुँ है यह जो लार है न यह मैंने आप से कहा कि सुबह के समय सबसे ज्यादा तीवर होती है मेडिस्नल प्रॉपर्टी ज्यादा होती है इस लार की तो अगर आपने उठते से ही पानी पिया तो उसमें पूरी संभावना है कि जादा जीवराशी की हत्या होगी इसलिए जहन दर्शन ये कहता है अनावश्यक हिंसा से बचो हिंसा से बच सकें ये आदर्श है लेकिन अनावश्यक हिंसा से जरूर बचो अनावश्यक जरूरी नहीं है तो उसको हिंसा मत करो तो अनावश्यक हिंसा से बचने के लिए जेन शास्त्रों ने जेन आचारेों ने ये कह दिया जी अड़तालीस मिनट के बाद पियो ये अड़तालीस मिनट में क्या हो जाता है 48 मिनट में आपके मूं की जो लार है ना इसकी जो छारियता है ये कम हो जाती है बहुत कम हो जाती है बहुत तेजी से कम होती है और इसकी छारियता कम हुई alkalinity जिसको आप कहेंगे अंग्रेजी में तो जीवराशी के मरने की संभावना उतनी कम हो जाती है तो फाल्तु हिंसा से बचने के लिए जैन दर्शन ने ये कहा कि नवकार्शी वो एक शब्द इस्तेमाल करते हैं तो ये उसके साथ उन्होंने जोड़ा वो 48 मिनट का कैलकुलेशन बागभट जी का भी है वो ये कहते हैं कि सुबह उठते ही 48 मिनट तक अगर आप इंतजार कर करते हैं तो मुझ की जो लार है इसकी छारियता कम होना शुरू होती है तो उठते ही पानी पीने में अगर आप जैन दर्शन पालन करते हैं तो 48 मिनट ध्यान रखो और अगर आप जैन दर्शन पालन नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए शायद हिंसा हिंसा का उतना महत नहीं है लेकिन करें तो आपके लिए भी अच्छा है तो आप बोलेंगे जी अड़तालीस मिनट तक क्या करें बैठे रहें तो बगवान का नाम ले लो आप ईश्वर का जाप कर लो मंत्र का जाप कर लो कुछ कर लो और फिर पानी पियो फिर उसके बाद आपकी दिन चर्या शुरू करों यह बीच का रास्ता मैंने बताया जी और को ईप्रसकार है तो ओ कैसे जी ये जो संसकार है ना बच्चे को जनम लेते ही शहद घी चटाने का इस संसकार को करते समय जो लोग है ना कुछ चीजों का ध्यान नहीं रखें तो तकलीफ है आयुर्वेद के हिसाब से अगर आप ध्यान नहीं रखते तो बहुत तकलीफ है आयुर्वेद ये कहता है कि शहद और घी बराबर मात्रा एक साथ कभी भी लेंगे तो जहर ही है लेकिन कुछ भारत में ऐसे समू हैं जो अपने बच्चों को ये करते हैं शहद और घी चटाते हैं लेकिन सभी लोग भारत में ऐसा नहीं करते हैं बहुत सारे लोग नहीं भी चटाते हैं लेकिन जो चटाते हैं उनको मैंने पूछा ऐसे कुछ समू हैं भारत में जो चटाते हैं उनको मैंने पूछा तो वो मुझे एक intelligent उत्तर देते हैं और वो बागवट जी का भी सही है वो ये कहते हैं कि जी हमने शहद और घी साथ में चटाया तब जब उसमें गाय का मूत्र थोड़ा मिलाया था या गाय के गोबर का रस डाला था अब ये जो गाय का गोबर और गोबुतर की जैसे भात आती है तो तुरन्द मेरे ख्याल में आता पंच गव्य बनाते हैं न पंचम्रत या पंच गव्य तो उसमें शहद और घी भी होता है लेकिन गोबुतर के साथ या गोबर के रस के साथ फिर हम लोगों ने थोड़ा काम किया गहा गोँ मूत्र अगर मिला दिया शहद और घी में तो क्या इसकी विशकारकता कम हो गई तो बाद में एक कल या नई तो परसो मैं इस पे विस्तार से आने वाला हूँ कि गाय के मूत्र को मिलाते ही शहद और घी एक दूसरे के साथ मिलने को तयार है माने उनकी दुश्मनी कम है माने गाय के मूत्र में एक केमिकल है जिसका नाम है सल्फर ये सल्फर दुनिया का अकेला केमिकल है जो दो विश्के बीच में डालो तो दोनों को neutral करता है, लेकिन खुद का प्रभाव बढ़ाता है, तो सलफर बढ़ता है, तो कुछ लोगों को मैंने पूछा जो ये कर रहे हैं, तो हो कहते हैं, हम बच्चे को शहद और घी चटाते हैं, लेकिन थोड़ा गोमूत्र दे कर, माने थोड़ा गोमूत्र एक बूं कर ना चटाए एक ही कंडिशन है कि जब बच्चे को कोई ऐसा गंबीर रोग ना हो अगर मान लो कोई बहुत गंबीर रोग है जिसमें विश ही देना है मान लीजे कई रोग ऐसे हैं जिसमें विश दवा का काम करता है ऐसे कई रोग हैं जिसमें विश दवा का काम करता है उस क बच्चों को मैंने देखा एकदम तामाई कलर के हो जाते हैं यह जो कौपर होता ने कौपर तामा तामर उसी रंग के बच्चे की इसकिन होना शुरू हो जाती है उस बच्चे को जरूर शहद और घी ही चटाना पड़ेगा नहीं तो ठीक नहीं होगा उसके लिए वो काम आए है तो उसको ले सकते हैं बिलकुल मत लीजिए दवा जो है ना आप भरोसे से आयरुवेद की लीजिए तो उसे ही आपको बहुत बड़े परिणाम मिल जाएंगे एलोपैधी की दवाएं साथ में खाएंगे तो कोई अच्छे परिणाम तो नहीं बुरे परिणाम जरूर आ जानेगे अरजन की छाल का जो पाउडर आप लेना के रहे हैं जब हम लेते हैं तो उसको पत्री के जैसे जमने की संका रहती है या डाउट रहता है अर्जुन की चाल से पत्री होने की शंका ना के बराबर है, पत्री होने की शंका एक ही चीज में है कि अगर आप चूना जादा खाएं तो, अर्जुन की चाल से आज तक मैंने नहीं सुना किसी को पत्री होई है, क्योंकि अर्जुन की चाल में जो कैलशियम है, वो बहुत ही क उना खाएं जी पेशाप करने के पस्याद पानी पीना ठीक है या पहले पानी पीना कल तक इंतिजार कर लीजे इस नियम के लिए ये कल आने ही वाला है आप पूछिये जी क्या जी काड़ा काड़ा शाम को भी पी सकते हैं लेकिन सुबह सबसे अच्छा शाम को पी एंगे तो नुकसान तो नहीं है लेकिन फाइदा भी बहुत नहीं आएगा फाइदा सबसे ज़्यादा काड़े का लेना है तो सुबह काई जी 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 इनको चाई पीने की आदत है सुबह उठते ही बहुत लोगों को होगी इसका नुकसान बताएं देखिए मैं एक ही मिनट में आपको बताना चाहता हूँ कि चाई जो आप बनाते हैं उसमें चाई से ज़्यादा नुकसान है चीनी ये जो शुगर है ना चीनी इसका चाई के साथ कोई मेल नहीं है अगर आप चाई पी रहे हैं मैंसे तो मत पी हैं क्योंकि आपकी तासीर के अनकूल नहीं है चाई के जो केमिकल ह ना भारत के लिए उप्योगी नहीं भारत में रहने वाले लोगों के लिए यूरोप और अमेरिका के लिए बहुत अच्छी है यही चाय हमारे लिए वो जहर है कौफी तो और भी ज्यादा गरम देशों में चाय कौफी अच्छी नहीं है फिर भी अगर आप पी रहे हैं आप मानते हैं कि खराब हैं लेकिन क्या करें आदत से मजबूर है तो मैं एक तरीका बता देता हूं वो तरीका यह है कि चीनी की जगे गुड़ की चाय पी लीजें क्यों पी लीजें वो समझ ये गुड़ जो है ना चारी यह है और चीनी है ना अमली यह है चीनी जब डिसिंट इग्रेट होता है तो उसका अंतिम परिणाम है वो चार के रूप में है आपके पेट में अमल वैसे ही बहुत है और सुबह सुबह तो जादा ही होता है और उस समय अमल वाली चाय और पियें जो चीनी मिलाई हुई है तो यह एसिडिटी ही बढ़ाएगी आपकी तो बहतर है क आप चाय पियें तो गुड़ वाली पियें अब गुड़ वाली चाय जब पियेंगे तो दूद नहीं डाल सकते उसमें क्योंकि दूद फट जाएगा गुड़ से क्योंकि दूद और गुड़ की दोस्ती नहीं है तो फिर बिना दूद की चाय पियें तो आप काली चाय पि लें तो निवू का रस ऐसे डिख है गुड़ जो है न चार यह है तो गुड़ मिलाई हुई चाय को अगर नीवू की चाई पिये ठीक है ऐसा कर लेकिन इसको पीने से पहले पानी जरूर पिये वह नियम न बोले जी हाँ इसलिए मैंने बोला कि गुड़ में जो है न चार है और नीबू जो है ऐसे डिक है, तो चार अम्ल मिलें तो न्यूट्रल होगा, तो न्यूट्रल चाय हो जाएगी जब आप पिएंगे, मैंने चाहता कि चार ये तत्तु भी जाएगी आपके पेट में, क्योंकि चार भी नुकसान करता है, तो गुड डाल दिया, तो चार पन आया चाय में, तो थोड़ा दो तीन बून नीबू के रसकी डालिये, तो फिर नूट्रल हो जाएगा, वो आप पिएंगे, तो जीवन भर आप बिना किसी दुख और तकलीफ के पी सकेंगे उसको, और अगर आपको बन पाए, बन पाए तो हरे पत्ते की चाय ही पिएं, ये जो चाय आती है ना बजार में टी डस्ट, ये आप मैंसे किसी के लिए भी अच्छी नहीं है, आपको अगर पत्ते वाली हरे पत्ते वाली चाय मिल रही है, तो वो कम से कम इतना जरूर फाइदा है, कि वो एंटी ऑक्सिडेंटल प्रॉपर है कि भोजन लेते हैं, वजरासन में बैठके भोजन लेते हैं, तो इस्टरन कंप्रीज में करते हैं, इंडोनेशिया में, मलेशिया में, थोड़ा सा मंगोलिया में जाएं तो वहां भी करते हैं, वजरासन में बैठकर वो लोग भोजन कर सकते हैं, आपके लिए उतना अनक पूल है अब यह क्यों है एक दिन रुख जाईए परसों में एक्स्प्लेन करने ही वाला हूं और मैंने यह भी नोटिस किया है कि यहां के लोग भोजन लेने के बाद शहद लेना वाजिब समझते हैं इसलिए क्योंकि कि डाइजिशन में हेल्प करता है लीजिए ना मैंने मना नहीं किया लेकिन जैन दर्शन का पालन अगर आप कर रहें तो मत लीजिए और अगर आप जैन दर्शन में पालन नहीं कर रहें अपने जीवन को तो आप शहद लेने के लिए स्वतंत रहें जैन दर्शन में हैं तो म पानी कितना लेना चाहिए यह सब के लिए अलग अलग है तो इसका सूत्र बता देता हूं हर व्यक्ति को कितना पानी पीना चाहिए आप अपना वजन करिए वजन अगर 60 किलो वजन है तो 10 से भाग दीजिए इसमें तो 6 आएगा और 2 घटा दीजिए तो आप 24 गंटे में 4 ल इस घंटे में पानी पी सकते हैं किसी का वजन 40 किलो है दस से भाग दीजिए 4 आएगा दो घटा दीजिए 2 लीटर पानी पूरे दिन में पी सकते हर व्यक्ति अपने वजन के हिसाब से पानी तै कर ले जितना वजन 10 का भाग और 2 घटा ना